एक ही जगह से एक ही छत के नीचे जो ताज़ा ब्याई हुई भैंस है आपको वो भी देखने को मिलेगी। ग्याबिन चेकपास जो बाखड़ी भैंस है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। और दो जो ग्याबिन भैंसे हैं जो बिल्कुल near to calving near to delivery हैं वो भी देखने को मिलेंगी। फर्स्ट टाइमर में काफ़ी शानदार टिट स्पेसिंग, काफ़ी शानदार जो अडर क्वालिटी है वो, स्वभाव की बिल्कुल ठंडी बिल्कुल शांत जो झोटी है वो आप देख सकते हैं। तो Inder Sir अब आएंगे इसके रेट पे क्या कुछ मोल भाव रखेंगे जी?
इसका चौरासी हजार रुपये भाई।
चौरासी हजार रुपये में फाइनल है, मान सम्मान हो जाएगा, थोड़ा बहुत हो।
हाँ थोड़ा बहुत भाई।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Viraj Dairy & Farming में। आशा करता हूं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, सुरक्षित होंगे। तो एक साथ आज चार तरह की जो भैंसें हैं, चार तरह का जो पशुधन है वो दिखाएंगे। एक बिल्कुल ताज़ा ब्याई हुई है, एक बाखड़ी करीब करीब चार महीने की जो प्रेग्नेंट है वो, और दो जो ग्याबिन भैंसें हैं, एक फर्स्ट टाइमर झोटी काफ़ी शानदार अडर क्वालिटी में आप यहाँ पे देख सकते हैं। आज की स्पेशल वीडियो काफ़ी जानी पहचानी जगह है, डिस्ट्रिक्ट Rewari का गांव है Rojhuwas. Inder Sir हैं, इंदर उर्फ भगत जी। काफ़ी अच्छा पशुधन, काफ़ी वाजिब कीमत में आज की काफ़ी स्पेशल वीडियो होने वाली है। जितना भी पशुधन दिखाते हैं, चाहे हीफर्स हो, ड्राई बफलोज हो या फिर जो ताज़ा ब्याया हुआ पशुधन है वो हो, हर बार आपको वाजिब कीमत में, न सिर्फ वाजिब कीमत में बल्कि कहीं ना कहीं कांटे के तोल का जो पशुधन है वो देना पसंद करते हैं। चार भैंसे काफ़ी स्पेशल वीडियो होने वाली है, सीधा लेकर के चलेंगे Inder Sir के पास, जानेंगे डिटेल्स। नमस्कार Inder Sir, कैसे हो जी?
नमस्कार भाई संदीप, बढ़िया भाई।
तो आज पहली बार अपने फार्म से, अपने घर से हम कह सकते हैं चार भैंसे एक साथ दिखा रहे हो, ठीक है।
हाँ चार झोटियाँ,
किस किस तरह की हैं चारों, एक बार वो बता दो।
एक ताज़ा ब्याई हुई है भाई, अठारह दिन की होगी, ग्यारह किलो दूध है, चौथा दांत तोड़ा है भाई।
एक ताज़ा, बहुत बढ़िया, ठीक है। और ये ठीक है,
ये भाई बाखड़ी है, छह महीने की ब्याई होगी, बारह तारीख को
शुरू कर लेते हैं सर वहीं से, एक बार कंप्लीट डिटेल्स बताते चले क्या कुछ है, कौन सा ब्यांत है, एक बार वो बता दो जी।
फर्स्ट ब्याह है भाई।
पहला ब्यांत है, कितने दिन की ब्याई?
अठारह अठारह दिन की ब्याई,
अट्ठारह दिन की ब्याई। दूध क्या कुछ है अभी?
दूध ग्यारह किलो है मौके
ग्यारह किलो दूध। नीचे बच्चा कटला।
कटा।
ठीक है, खोले एक बार घुमाई चले। तो काफी सारे पशुपालक भाइयों की डिमांड फर्स्ट टाइमर झोटी को लेकर के अक्सर रहती है, अक्सर मार्केट में जो मांग है वो देखने को मिलती है। और फर्स्ट लैक्टेशन की काफी शानदार झोटी आप यहाँ पे देखें, करीब करीब 18 दिन की ब्याई हुई। नीचे हेल्दी जो मेल काफ है, फीमेल काफ है, कटला। हेल्दी जो मेल काफ है वो आपको देखने को मिलेगा। हाइट आप देखें पशुधन की, अडर की जो क्वालिटी है, पैरों के बीच का टाइट अडर, शानदार जो थन पासे हैं, शानदार जो टिट स्पेसिंग है, उसमें ये जो फर्स्ट टाइमर झोटी है वो देखने को मिलेगी।
चौथा दांत तो
और दांतों में चार, बच्चे को लेकर के उतावलापन, थोड़ी सी उत्सुकता आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं, बिल्कुल देखने को मिल रही है। Inder Sir एक बार फिर से लेकर के आए प्लीज। <clears throat> तो जितना भी पशुधन, जितनी भी वीडियोस हमने इनके फार्म से लगभग लगभग कवर करी, काफी अच्छा पशुधन, काफी शानदार जो बफलो है वो, ये आप देखिए जी, कोई बात नहीं, बिना बच्चे के चली जाएगी, आराम से ले जाओ। ये देख सकते हैं फिर से कदकाठी, हाइट लेंथ, जो अडर की क्वालिटी है वो आप देख सकते हैं, काफी काफी बेहतरीन, काफी शानदार जो अडर है वो, और काफी बेहतरीन लाजवाब जो फर्स्ट टाइमर झोटी वो। तो अभी तो सर मैले वगैरह से लगेगी तो दूध और बढ़ाएगी, आराम से ले जाओ, कोई बात नहीं, आराम से। ये देखे जी, बेहतरीन अडर, बेहतरीन जो लेवा है वो, और मैले से लगेगी तो एक से दो किलो दूध की ऑब्वियसली जो बढ़ोतरी है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। नजदीक से टिट स्पेसिंग वगैरह है, एक बार दिखा देते हैं, क्योंकि बच्चे को लेकर के थोड़ा उतावलापन, थोड़ी उत्सुकता थी। ये आप देखें, फर्स्ट टाइमर में काफी शानदार टिट स्पेसिंग, काफी शानदार जो अडर क्वालिटी है वो, स्वभाव की बिल्कुल ठंडी, बिल्कुल शांत जो झोटी है वो आप देख सकते हैं। तो Inder Sir अब आएंगे इसके रेट पे, क्या कुछ मोल भाव रखेंगे जी?
इसका चौरासी हजार रुपये भाई।
चौरासी हजार रुपए में फाइनल है, मान सम्मान हो जाएगा, थोड़ा बहुत हो जाएगा, ठीक है।
हाँ थोड़ा बहुत भाई।
अगला एक और झोटी है, क्या कुछ डिटेल्स एक बार बता दे प्लीज।
ये छह महीने की ब्याई है भाई, चार महीने की प्रेग्नेंट हो ली।
ठीक है, ठीक है। ब्यांत कौन सा है?
फर्स्ट ब्याह है भाई, छठा दांत करना है इसमें।
ठीक है। दूध वगैरह अभी सात किलो दूध दे रही है, ठीक है।
दूध है मौके सात किलो है,
तो बच्चा वगैरह इसके?
बच्चा नहीं है भाई।
बच्चा नहीं है। खोलें एक बार। आगे चल करके सेकंड लैक्टेशन में काविंग करेगी, छह महीने के करीबन ब्याई हुई, चार महीने की कंफर्म चेक पास जो प्रेग्नेंट, एक सेकंड टाइमर झोटी, नेचुरल कन्नीदार जो सींग है वो आप यहाँ पे देखें। सात किलो जो दूध है हाल फिलहाल में मौके पे तैयार, कोई भी पशुपालक भाई आए पशुधन को देख करके, जांच परख करके लेकर के जा सकते हैं, किसी तरह की कोई गुंजाइश नहीं। अच्छा पशुधन न सिर्फ आपको वाजिब कीमत में, वाजिब दाम में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, बल्कि कहीं ना कहीं जितनी भी डिटेल्स, जितनी भी जानकारी है हमारे साथ शेयर करते हैं, साझा करते हैं, सारी खरी खरी जबरदस्त जो डिटेल्स हैं वो लेकर के जाएं सर। आराम से, आराम से, आराम से, कोई बात नहीं।
ये देखिए जी, कद काठी है, अडर की क्वालिटी है, काफ़ी बेहतरीन, काफ़ी लाजवाब।
बढ़िया चुवाई एक नंबर की भाई।
तो किससे इसको ग्याभिन कराया sir?
H L D
H L D B semen से प्रेग्नेंट है, ठीक है।
हाँ भाई।
सात किलो दूध अभी दे रही है, कोई भी भाई आए चेक पास करके अपना लेकर के जा सकता है। क्या कुछ मोल भाव करेंगे सर इसका?
इसका भाई संदीप चौहत्तर हज़ार रुपये।
चौहत्तर हजार रुपये में इसको दे दोगे, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो हर्डर आप देख सकते हैं, छः महीने की ब्याई में भी काफ़ी ज़बरदस्त जो पैरों के बीच का टाइट अडर है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और सात किलो दूध, चार महीने की confirm check pass pregnant second timer झोटी मिल रही है आपको सेवेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ में। लास्ट में दो पशुधन और हैं, Inder Sir एक बार आ जाओ यहाँ से और बता दीजिए क्या कुछ डिटेल्स है। <coughs> बताएं प्लीज़, बताते रहो, कोई बात नहीं।
ये भाई संदीप फर्स्ट ब्याह तुम ब्याह आएगी।
फर्स्ट टाइमर, ठीक है जी, ठीक है।
चौथा दांत करने लाग रही भाई फ़िलहाल। हाँ चौबीस मार्च को इसका दस पूरा हो जाएगा।
24 मार्च को जो टाइम है पूरा हो जाएगा। आज 19 मार्च को जो वीडियो है दोपहर के समय करीब करीब साढ़े तीन बजे के अराउंड कवर कर रहा हूँ। फर्स्ट टाइमर झोटी, कद काठी आप देखें, पीठ की जो क्वालिटी है वो आप देखें, जबरदस्त लान पान, जबरदस्त जो हाइट है उसमें, और बिल्कुल ठंडी स्वभाव की, बिल्कुल शांत जो झोटी है वो एक बार लास्ट तक लेकर के फिर लेकर के आए जी। तो ये आप देखें, करीब करीब चार से पाँच दिन का जो समय है वो बचता है, और जब पीक टाइम पे आए भी आएगी और भी बेहतरीन और भी बेहतरीन जो लेवा है वो इसमें देखने को मिलेगा। फिर लेकर के जाएं जी। ये देखें, पहलवानों के जैसा भारी भरकम जो शरीर है वो, टिट स्पेसिंग है वो आप देखें, पैरों के बीच का शानदार जो अडर है वो एक बार Inder Sir रोक ले वहीं पे, तो नज़दीक से जो अडर क्वालिटी है दिखाएंगे पशुपालक भाइयों को। ये आप देख सकते हैं जी, आगे की तरफ जबरदस्त जो लेवा, जबरदस्त जो अडर है वो, और पीछे से जो टिट स्पेसिंग है वो आप देख सकते हैं, हाइट है वो आप देखें। ठीक है, ले जाए।
तो दोनों झोटी एक नंबर की है
तो अच्छा, एक ही घर से दोनों आ रखी हैं, ये अलग अलग है, ठीक है जी।
अलग अलग है।
ये देखें, बेहतरीन लेवा, बेहतरीन जो अडर क्वालिटी है उसमें फर्स्ट टाइमर झोटी, काफ़ी सारे पशुपालक भाइयों की डिमांड रहती है। क्या कुछ मोल भाव करेंगे सर? अब आएंगे इसके मोल भाव पे।
इसका रेट है भाई संदीप एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये।
एक लाख पैंतालीस हजार रुपये। मान सम्मान की गुंजाइश कुछ है?
बस थोड़ा बहुत है भाई।
थोड़ा बहुत है, ठीक है। तो ये देखें जी, सबसे महत्वपूर्ण जो होते हैं वो होते हैं टिट्स, इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो अडर में, और काफ़ी डेवलप्ड जो कूप हैं वो निकल करके यहाँ पे आएंगे, ठीक है। एक और पशुधन है, बताएं Inder Sir क्या कुछ डिटेल्स है।
ये भी फर्स्ट ब्याह तो में आएगी सात अप्रैल को दस पूरे होंगे इसको भाई।
जी, बहुत बढ़िया। सात अप्रैल को दस महीने कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है।
हाँ जी। चार दांत में है ये भी है।
तो आज उन्नीस मार्च, करीब करीब हम कह सकते हैं कि सवा महीने के करीब आ, सवा महीना तो नहीं, ग्यारह और सात अठारह अठारह के करीबन जो अठारह बीस दिन हैं वो बचते हैं।
नहीं नहीं। हाँ अठारह बीस अठारह बीस दिन
ठीक है, लेकर के जाएं। ये देखें नेचुरल जो कन्नीदार गड्ढे हैं सींग में, वो पीठ की क्वालिटी है वो आप देखें, करीब करीब 18 से 20 दिन का जो समय काविंग में बचता है। फर्स्ट टाइमर झोटी एक और आप यहाँ पे प्योर जेट ब्लैक टेल के साथ जो पूंछ में बाल आप देख सकते हैं, काफी जबरदस्त हाइट, जबरदस्त जो पीठ की क्वालिटी है उसमें। ले जाए जी, बांध दीजिए। तो ये आप देखें किससे प्रेग्नेंट करा रखा है इसको, खरीद के लेकर के आया, और वो वाली किससे ग्याभिन है, H L D B semen से।
ये भाई खरीद के लाए इसका। वे भी है एच एल डी की।
ठीक है, इसको बांध दीजिए, ले जाओ ले जाओ।
झोटी अच्छी भैंस होगी इक्कीस प्लस दूध है इनके
ठीक है, तो देखें मदर का जो मिल्क रिकॉर्ड है 21 प्लस के करीबन बता रहे हैं। हाइट आप देख सकते हैं, फर्स्ट टाइमर झोटी, 18 दिन में अच्छा खासा बेहतरीन जो अडर है, बेहतरीन जो लेवा है वो इसमें देखने को मिलेगा और काफ़ी ज़बरदस्त जो अडर क्वालिटी है उसमें। तो जितनी भी वीडियोस हमने Inder Sir के यहाँ से बनाई हैं, काफ़ी काफ़ी शानदार पशुधन, काफ़ी सारे जो गणमान्य अतिथिगण हैं इनके घर में पधारे हैं। दिनेश भाई आप देखें Haryana पुलिस में कार्यरत और नौकरी के साथ साथ अच्छा पशुपालन का कामकाज भाई का दादरी पशु मेले में ड्राई कैटेगरी में काफ़ी अच्छी झोटी लेकर के गए थे। तो Inder Sir इसका मूल भाव क्या कुछ करेंगे?
इसका एक लाख बीस हज़ार रुपये।
एक लाख बीस हजार रुपये। ठीक है, चारों पशुओं में अगर कोई स्कीम वगैरह है कुछ इस तरह की, आज आप लगभग लगभग देते रहते हो, मैंने इसलिए पूछा मौके पे।
बस हकीम तो मौके पर कर दें कोई भाई अच्छा आदमी आएगा।
ठीक है, क्या कुछ संपर्क सूत्र है एक बार बताएं प्लीज।
अठानवे एक सौ चौंतीस अट्ठावन छः सौ तिरपन।
जी, अट्ठानवे एक सौ चौंतीस अट्ठावन छः सौ तिरपन गांव है आपका Rojhuwas, डिस्ट्रिक्ट पड़ता है आपका Rewari. तो चारों पशुधन सेल के लिए अवेलेबल हैं, जो इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है वो रेगुलरली हमारी स्क्रीन पे चल रही हैं। एक ही जगह से एक ही छत के नीचे जो ताज़ा ब्याई हुई भैंस है आपको वो भी देखने को मिलेगी। ग्याभिन चेकपास जो बाखड़ी भैंस है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। और दो जो ग्याभिन भैंसें हैं जो बिल्कुल near to calving near to delivery हैं वो भी देखने को मिलेंगी। तो उम्मीद करूंगा वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। जल्द ही मिलेंगे फिर किसी नए पशुपालक के घर या किसी बड़े डेयरी फार्म पर। तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।